जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं National T-20 Cup के बारे में। तो इस लीग का मैच नंबर 15 होने वाला है जो कि सिंध वर्सेस सेंट्रल पंजाब के बीच में खेला जाएगा रात 8 बजे दोस्तों। तो मैं इसी मैच के आज 5 टीम की कॉम्बिनेशन इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूं, जिसके मदद से आप 100% विनिंग कर सकते हैं SL से लेकर GL में दोस्तों। तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे। एक टीम मैं बना कर दूंगा दोस्तों, जिसके साथ मैं बताते जाऊँगा कौन से प्लेयर कैसे हैं और किनको रखना चाहिए अपने टीम में हेड टू हेड, और साथ ही साथ SL और GL में वो बताऊंगा दोस्तों। और 4 टीम की कॉम्बिनेशन और भी मिलेगी, तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे दोस्तों। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप 100% विनिंग करना चाहते हैं तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे, एक भी पार्ट नहीं छोड़ेंगे दोस्तों। और साथ ही साथ दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक होगा टेलीग्राम ग्रुप का, वहाँ पर ज्वाइन हो जाएंगे दोस्तों। अगर इनमें से कोई भी टीम में चेंजेस होती है तो आपको अपडेट टॉस के बाद कर दिया जाएगा टेलीग्राम पर, तो वहाँ भी ज्वाइन हो जाएंगे। और हमारे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे दोस्तों। तो चलता हूँ, आपको स्टेप बाय स्टेप सारी टीम दिखाता हूँ। पहले तो मैं टीम बनाकर दिखाता हूँ। ये जो मैं टीम बनाऊंगा वो हेड टू हेड की टीम रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पे कीपर के सेक्शन में आपको दिखेंगे 2, एस अहमद दिखेंगे दोस्तों, और यहाँ पे एम अखलास दिखेंगे। यहाँ पे ए कमलाल है दोस्तों, ए अकमल है दोस्तों, के अकमल, जो कि दोस्तों एक ही मैच खेले हैं और इसके बाद इनको मौका नहीं मिला है, शायद इस मैच में ना खेले तो देख लेंगे दोस्तों। फाइनल अपडेट आई तो मैं बता दूंगा। यहाँ पे आप यहाँ पे जाएँ दोस्तों, एम अखलास के साथ जाएँ अगर हेड टू हेड की टीम बना रहे हैं तो आप इनके साथ भी जा सकते हैं, एस अहमद के साथ भी। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे एम अखलास के साथ जा रहा हूँ, आप चाहें तो उनके साथ भी जा सकते हैं। तो मैं एम अखलास के साथ जा रहा हूँ। अब चलते हैं बैटिंग के सेक्शन में। तो बाबर आजम को छोड़ना नहीं है दोस्तों। बाबर आजम में लाजवाब फॉर्म में है, 2-3 मैचों में लाजवाब फॉर्म किए हैं, लाजवाब बैटिंग की है दोस्तों, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं। पिछला मैच में आपको कप्तान मैंने फिर से बना कर दिया था और यहाँ पर मैं फिर से कप्तान इनको बना कर दूंगा दोस्तों। अब बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों के मजूर की दोस्तों, तो ये भी आपके लिए बेस्ट प्लेयर है, इनको भी आपको अपने टीम में रखना है। और यहाँ पे एस खान को रखना है अपने हेड टू हेड की टीम में। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे एस शहजाद को रखना है। अगर चाहें तो एस मलिक को भी आप अपने टीम में रख सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे एस शहजाद को रख रहा हूँ। ये दोनों ही ओपनर हैं, तो आप एस मलिक के साथ भी जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये हेड टू हेड की टीम है तो ज़्यादा रिस्क आपको नहीं लेना चाहिए, तो आप इन्हीं के साथ जाएँ। अब चलते हैं दोस्तों ऑलराउंडर के सेक्शन में। तो ऑलराउंडर के सेक्शन में बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे, जो कि दोस्तों एस यहाँ पे एस शकील मिलेंगे दोस्तों, यहाँ पे एफ अशरफ मिलेंगे, अनवर अली मिलेंगे, एच तलत मिलेंगे, डी अजीज़ मिलेंगे दोस्तों। तो आपको 2 ऑप्शन ज़्यादा है दोस्तों, 2 ऑप्शन के साथ जा सकते हैं आप, या फिर 3 भी ऑलराउंडर रख सकते हैं। तो हेड टू हेड की टीम है, तो पहले तो मैं यहाँ पे एन अली को रख ले रहा हूँ दोस्तों, अनवर अली को। और दोस्तों आप यहाँ पे एफ अशरफ है या फिर दोस्तों एच तलत में किन्हीं एक को ट्राई कर सकते हैं, या फिर 5 बॉलर लेकर आप जा सकते हैं, डायरेक्ट 5 बॉलर, तो वो भी कर सकते हैं, या फिर एच तलत या एफ अशरफ के साथ जा सकते हैं। तो दोस्तों मैं एफ अशरफ के साथ जा रहा हूँ, आप एच तलत के साथ भी जा सकते हैं। और बाकी के जितने प्लेयर हैं सबको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करनी है। अब चलते हैं दोस्तों बॉलिंग के सेक्शन में। तो बॉलिंग के सेक्शन में वहाब रियाज आपके देख रहे हैं 90% लोग इनको लिए हैं और 269 पॉइंट अभी तक दे चुके हैं।
तो इनको भी अपने टीम में आपको रखना है। हालांकि दोस्तों हेड टू हेड की टीम है इसलिए मैं ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा हूँ। एच अली को देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे 203 पॉइंट अभी तक दे चुके हैं। हालांकि दोस्तों पिछला मैच में इनको विकेट नहीं मिला था और अभी तक 89% लोग इनको ले चुके हैं अपने टीम में, तो ये आपके अपोनेंट में पक्का दिखेंगे, तो इनको भी आपको अपने टीम में रख लेना दोस्तों। एम हसनैन की बात करें दोस्तों, इनको भी अपनी टीम में आप रख सकते हैं, लेकिन मैं दोस्तों इनको नहीं रख रहा हूँ अपनी टीम में। इनके जगह मैं रखूँगा दोस्तों आर रईस को, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं एस धानी को रखूँगा। अगर चेंज करना चाहेंगे तो आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपके महमूद भी हैं, जेड महमूद भी हैं, उमर कादिर भी हैं दोस्तों, और ई आदिल भी हैं। ये सब भी ऑप्शन में है, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करें, कोई दिक्कत नहीं। बहुत ही कम लोग इनको रखें अपनी टीम में, तो हो सके तो दोस्तों आप इनको ग्रैंड लीग में रखेंगे। तो ये आपकी जो प्रीव्यू करेंगे इसको दोस्तों, पहले मैं यहाँ पे आपको कंफर्म करके यहाँ पे आपको कप्तान और वाइस कप्तान बनाकर दिखाता हूँ। तो दोस्तों कप्तान के ऑप्शन में यहाँ पे देख रहे हैं 69% लोग बाबर आजम को कप्तान बनाए हैं। तो 100% चांस है कि दोस्तों कि जो आपके अपोनेंट भिड़ेंगे आपके साथ हेड टू हेड की टीम में, वो बाबर आजम को कप्तान बनाएंगे। तो ज़्यादा रिस्क नहीं लीजिए दोस्तों, आप हेड टू हेड की टीम बना रहे हैं तो यहाँ पे आप कप्तान बाबर आजम को ही रहने दीजिए। हालांकि वाइस कप्तान भी ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दोस्तों आपको रिस्क नहीं लेना है। वाइस कप्तान आप किन्हीं को ट्राई करें जो आपको लगता है कि इस मैच में चलेंगे। तो मुझे लगता है दोस्तों इस मैच में मैं यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों के मजूर को या फिर अनवर अली को वाइस कप्तान में बनाना के सोच रहा हूँ। आप चाहें तो दोस्तों यहाँ पे एस खान को भी बना सकते हैं, एस धानी को भी बना सकते हैं, वहाब रियाज को भी बना सकते हैं, एच अली को भी बना सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे अनवर अली के साथ जा रहा हूँ। आप चाहें तो दोस्तों चेंजेस भी कर सकते हैं। तो चलता हूँ दोस्तों, जो मैं टीम प्रीव्यू करके दिखाता हूँ। तो टीम प्रीव्यू दोस्तों इस तरह रहेगी। देखिए आपकी टीम यहाँ पे परफेक्ट कॉम्बिनेशन आपकी बनी है, 3 बॉलर इधर हो गए, 3 बॉलर हो गए, 2 ऑलराउंडर हो गए दोस्तों, 3 बैट्समैन और इधर के यहाँ पे 3 बैट्समैन भी हो गए दोस्तों। तो मिलाकर दोस्तों ये पूरी परफेक्ट कॉम्बिनेशन वाली टीम है जो आपको फ़ायदा देगी। तो इस टीम को आपको हेड टू हेड में लगानी है। और दोस्तों चलते हैं आप दूसरी टीम की तरफ। तो इस टीम को मैंने सेव कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों जो मैं 4 टीम बना के रखा हूँ पहले से वो दिखा देता हूँ। तो ये मेरी जो पहले जो 4 टीम बना के रखा हूँ वो इसमें से है दोस्तों। इस टीम को भी दोस्तों आपको हेड टू हेड एसएल में लगानी है और साथ ही साथ दोस्तों इस टीम को भी जीएल में लगानी है। फिर से दोस्तों मैंने यहाँ पे बाबर आजम को कप्तान और वाइस कप्तान मैंने एस खान को बनाया। अगर चेंजेस करना चाहेंगे तो कर सकते हैं। इस टीम में मैंने एस अहमद को रखा है और एस मलिक को रखा है। अगर मलिक चलते हैं, अगर जल्दी बैटिंग विकेट्स गिरते हैं यहाँ पर तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा अच्छा खासा दोस्तों, यहाँ पर आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो ये ध्यान में रखते हुए दोस्तों मैंने यहाँ पे एच तलत को रखा है और इधर के देख रहे हैं कि 2 बॉलर और इधर से भी 2 बॉलर 3 बॉलर रखे हैं मैंने। तो वो ध्यान में रखते हुए दोस्तों ये भी टीम की परफेक्ट कॉम्बिनेशन मुझे लग रही है, तो इस टीम को साथ भी आप जा सकते हैं। ये भी टीम आपको फ़ायदा देगी दोस्तों हेड टू हेड और साथ ही साथ एसएल में। अब चलते हैं दोस्तों जो मेरी 3 जीएल की टीम है उसके तरफ। तो दोस्तों ये मेरी पूरी की पूरी जीएल की टीम है, परफेक्ट है, मतलब ये जीएल के लिए ही बनाया गया है।
यहाँ पे मैंने दोस्तों देख रहे हैं कि डी अजीज को मैंने कप्तान और वाइस कप्तान मैंने एच अली को, और इधर के दोस्तों देख रहे हैं कि टॉप ऑर्डर बल्लेबाज तीन दोनों की बैट्समैन की तरफ तीनों के तीनों टॉप ऑर्डर बल्लेबाज हैं, वो आप ध्यान में देख रहे होंगे दोस्तों। हालांकि दोस्तों मैंने यहाँ पे मैंने अहमद को नहीं रखा है, आप उनको भी रख सकते हैं। शान मसूद को भी दोस्तों इस मैच में आप वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हैं, इस मैच में इनकी चलने की संभावना है दोस्तों, उनको भी ट्राई कर सकते हैं। या फिर यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं कि मैंने एच अली को वाइस कप्तान और डी अजीज़ को मैंने कप्तान बनाया है। अगर आपको चेंजेस करने का मन है कप्तान और वाइस कप्तान तो कर सकते हैं, अपने हिसाब से रख सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये आपको ग्रैंड लीग में जिता सकती है, ये प्लेयर चलेंगे तो आपको ईजिली विन हो सकती है दोस्तों ग्रैंड लीग में, तो वो ध्यान में रखेंगे। इस टीम को मैंने बनाया है ग्रैंड लीग के लिए। इसको दोस्तों आप 100, 10, 100, 150, 200 वाले जो लीग होते हैं वहाँ भी इस टीम को लगा सकते हैं, वहाँ भी आपको इस टीम से फ़ायदा हो जाएगा। अब चलते हैं चौथी टीम की तरफ। ये भी दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम है, जहाँ पे मैंने शहजाद को वाइस कप्तान और कप्तान देख रहे हैं दोस्तों एस धानी को बनाया है। यहाँ पे एस धानी पिछले मैच में दोस्तों बहुत ही अच्छा विकेट लिए थे और इस मैच में भी लेने की चांसेस है विकेट। और यहाँ पे मैंने शहजाद को वाइस कप्तान बनाया। अगर शहजाद चलते हैं, स्टार्टिंग में बैटिंग आते हैं दोस्तों, ओपनिंग बैटिंग आते हैं, वो ध्यान में रखेंगे। अगर एजाज चलते हैं तो ठीक है, नहीं तो दोस्तों आप यहाँ पे एस अहमद को भी वाइस कप्तान बना सकते हैं, या फिर दोस्तों एस यहाँ पे शकील को भी बना सकते हैं वाइस कप्तान। ये भी आपके एक ऑप्शन है जिनको आप वाइस कप्तान बना सकते हैं। आप दोस्तों देख सकते हैं, आपको जो अच्छा लगता है वो कर सकते हैं, लेकिन मेरे टीम से जाएंगे तो आपको भी फ़ायदा हो सकता है। मेरी टीम भी अच्छी है दोस्तों, आपको मेरी टीम से ही जाना चाहिए, यहाँ पे आपको फ़ायदा मिलेगा ज़रूर। अब चलते हैं दोस्तों पांचवी टीम की तरफ, जो कि मेरी आखिरी टीम है, जो इस लीग की आखिरी टीम है दोस्तों। तो यहाँ पे देख रहे हैं मैंने रियाज को कप्तान और वाइस कप्तान मैंने दोस्तों एस अहमद को, और 3 बैट्समैन इधर के मैंने रखे हैं और यहाँ पे 2 ऑलराउंडर, मतलब इधर के बहुत सारा जो दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं कि बैट्समैन और यहाँ पे बॉलर रखे हैं मैंने, और 3 बॉलर इधर से भी रखे हैं। तो परफेक्ट कॉम्बिनेशन ये भी है दोस्तों, इसको भी आपको ग्रैंड लीग में लगानी है और ग्रैंड लीग में ये टीम आपको कारगर साबित हो जाएगी और ग्रैंड लीग में आपको ईजिली विन करवा देगी। ये भी टीम आपके लिए बेस्ट है, इस टीम को भी लगाएं, आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो 5 टीम यहाँ पे कंप्लीट होती है। पाँचों की टीमों को अच्छे से देखना है, अच्छे से लगाना है, जहाँ मैंने बोला वहीं लगाएं, तभी आपको फ़ायदा होगी दोस्तों। इनमें से कोई चेंजेस होगी तो आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दिया जाएगा, उसके लिए आप बेफिक्र रहेंगे, तो टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाएंगे। और वीडियो अच्छा लगा होगा, हमारे टीम से आपको फ़ायदा होता होगा, जीतते होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है दोस्तों, और थोड़ा भाई को सपोर्ट करना है। तो दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।